26 साल का एक लड़का था, उसने सुसाइट कर लिया, सिर्फ सेक्स टूर्शन रेकेट की वज़े से ओनलाइन उसके साथ एक फ्रोड हुआ, अमनों उसको फ्रोड ही कह सकते हैं, उससे सेक्स टूर्शन सेक्स की, यानि इंटिमसी की वज़े से, कुछ वीडियोस कैट्चर हो गई, और उसके बाद उससे फिरोती मांगी गई और फाइल ये बात इतनी जादा बढ़ गई कि उस लड़के ने सुसाइट कर रहा था, अब इस वज़े से मैं राजी हुआ, इस वज़े से मझे लगा कि आज मुझे इसके बारे में बात घरनी चाहिए, और वो लड़का बैंगलोर का था, और वो लड़का जिसका नाम अ आने लगते हैं, एक वक्त ऐसा आता है कि वो लड़की बैंगलोर की नहीं थी, समझ रहे हो, वो कभी मिले नहीं एक दूसरे से, कभी नहीं मिले, वो बैंगलोर की थी नहीं, कभी मिले नहीं, सिर्फ मोबाइल पे ही बाते हो रही है, धीर धीरे परसल नंबर शेर हो गए, उन्होंने वीडियो कोल शुरू किये, वहां से intimate चीजें शुरू हो गई, और एक वक्त ऐसा आया, जब उस लड़की ने intimate वीडियो शेर किये, उस लड़के को बोला कि तुम भी intimate वीडियो शेर करो, तो बलती वही हो गई, उस लड़के ने बिलीव कर लिया, और उस लड़क किया और कहा कि आपने अगर इतने पैसे बैसे नहीं दिये तो हमें वीडियोस आपकी फैमिली को भीज़ देंगे आ सोचल मीडिया पे ढाल देंगे डर के मारे क्योंकि हम इसके बार में बात नीं करना चाहते है, it's not like खाना खाया है it's about intimacy share की है जो कि इंडिया में टैबू है इसके बारे में लोग बात नहीं करते जनरली ठीक है जब ऐसा कुछ हुआ तो उसे ऐसा लगा कि यार अगर ये चीज पब्लिकली चली गई तो मेरी इज़त का क्या होगा घर पे मुझे लोग कैसे देखेंगे मैं IAS की त्यारी करने आया हूँ एक ऐसा केस हुआ उसने शुरू में पैसे दिये अब जब भी आप पैसा देते हो न तो उनकी भूख और बढ़ जाती है तो जब उसने पैसे दिये शुरू में तो उनका पेट भरा नहीं उनका का में और चाहिए ऐसे करके वो पैसे मांगते गए मांगते गए मांगते गए वक्त ऐसा आया कि उससे संबलाई नहीं अब उसके पास पैसे इतने कहां से होते है फाइनली उस लड़के ने ये सोचा कि शायद मैं अपनी जिंदगी खतम कर लूँ तभी ये जो जंजट है वो खतम होना और वो लड़का दुनिया को छोड़के चला गया शायद अगर ये सब नहीं होता तो आज वो IAS की प्रिपरेशन करके कहीं अच्छा IAS बन चुका होता है और हमें एक अच्छा IAS देखने को मुझे